सावन के पहली सोंवारी पर गंगा असनान करने और बैजना धाम जाने वाले श्रधालू का उत्तरवाहिनी गंगा में सैलाब उमड पड़ा आपको बता दे कि रात के बारा बज़े के बाद से ही काफी संख्या में गंगा में अस्नान कर श्रधालू बैजना धाम के लिए रवाना हो रहे है सुल्तान गंज का गंगा घाट के सरिया में हो चुका है प्रशासन की उर से गंगा नदी में S.T.R.F. और नाविक की तैनाती की गई है इसके साथ ही गंगा में बैरिकेटिंग भी की गई है वहीं गंगा घाट पर पुलिस बलों की तैनाती की गई है आज यहन की सोमवार को एक लाग से अधिक श्रधालों की बैजनात धाम जाने की संभावना चताई गई थी वहीं सोमवारी को लेकर गंगा असनान के लिए अस्थानी लोगों की भीड उमर पड़ी है अस्थानी लोग गंगा असनान कर उपवास करते हैं आज की दिन गंगा असनान और उपवास का एक बड़ा महत्व माना जाता है सावन का सोमवार आने पर शिवलिंग में बेल पत्र धदूरा भाग सफेद फूल दूद सफेद चंदन अक्षत आदी अर्पित करते हैं भक्त ऐसा कहा जाता है कि इस दिन गेल पत्र पर सफेद चंदन से राम राम लिख कर शिवलिंग पर चड़ाने से भगवान शिव अत्यम्त खुश होते हैं प्रसंद होते हैं प्रभातकाबर.com विश्वास्वही रवतार नई